नमस्कार दोस्तों टेक्निकल चंदू यूटूब चनल में आपका स्वागत है आज हम डिसकस करेंगे इलेक्टरिशन परस्ट यर के चौथे क्लास के उपर जिसमें मेरा बैसिक लेक्टरिशिटी का दूसरा क्लास होगा तो फ्रेंड बिना टाइम बेस्ट के हम उतने टॉप अगला कोस्टन फ्रेंड धारा को नापने के लिए किसी अंदर का प्योग किया जाता है यह बोल रहा है धारा को मापने के लिए के मतलब की सर्किट में प्रवाइध होने वाली धारा को मापना है और के बोल्टेज को नहीं मातना आपना एंवोल्टेज अलग होता है अलग होता है ह् वे जो होता है उसका पुरहा नाम क्या होता है इस डवलग्य का पूरा नाम होता है इस स्टेंडर वा brag सो नाइं सब्सक्राइब ओए ቃ हां पर कि दो ईब्सक्राइब shoulders का काम क्या होता है तो इस्ते ईंडर वायर गेज का हम मिट्व sód की सिवाfunded के वाटर की कितने नंबर का है इसमें नंबर किया जाता है तो उसकी सहता समकिसी वाईर कि मौटाई को माफ लेते हैं अगला क्वोश्चन और विद्दूत चार्ज की होती है यह पुछ रहे बिद्दूत चार्ज जो होता है उसकी है प्रतिरोध को नापा जाता है यह पूछ रहा है कि प्रतिरोध जो होता है जो रेजिस्टेंस होता है कि रेजिस्टेंस को किसमें मापा जाता है ओम मीटर से मापा जाता है अब रित्ती मीटर से मापा जाता है बोल्ट मीटर से मापा जाता है तो किसे मापा जाता है तो हम प् बोल्ट मीटर का उपयोग हम विभांतर के लिए करते हैं विभांतर को मापने के लिए करते हैं ठीक है तो हम अगले कोस्चन के उपर अगला कोस्चन है विद्धुत दाब को मापन यंतर द्वारा मापा जाता है जो कि यह बोल रहा है कि विद्धुत दाब को मापन यंतर द् तो कई सारे नामों से जाना जाता है तो विधुत दाबनाव देने हैं, यहाँ पर भिदुत दाब बोल रहा है उसको धक्राणको प्रतीद कर सकते हैं अपने आपको समझ सकते हैं कि विधुत यहां पर वॉल्टमिटर मतलब प्रतीग क्या होता बढ़त है प्रतीग के लिख नमबर स्त्रेंट धैरी फिक यह मतलब प्रतीग होता है यह अगला कोस्टन फ्रेक्ट्राण का चार्ज कतना होता है यह पूछ रहा है इसका ठीक भी परीत जो होता है तो बढ़ते अगले question के उपर अगला question पूछ रहा है friend कि इलक्टरान का भार कितना होता है सोचिए हमारे देश के बिग्यानिक है कई देश के बिग्यानिक लोग कितने बुद्धिमान हो गया है कि एक अगरे इक वायर कंड़क्टर ले ले लुत हैं लाख़ों करोड़ नोत है तो नहीं एक लिक्ता का भुपार पता कर लिया कि लिक्ति देखिए जो एक लिपन का भार होता है वह होता है 9.1 गुड़े 10 कहटे मायनस 31 केजी होता है ठीक एक लेक्तरान का भार नाइं प्वाइंट बाश्टे माइनस 15 केजी होता है ला क्वेश्चिंए फ्रेंड प्रॉटान का चार्ज कितना होता है तो हमने बताय कि इलेकटरान का ठीक बीपरीत जो होता हैIntel लिए प्रोटान का चार्ज होता है यहां पर गुड़े 10 किखाते माइनस किलोग्राम होता है हम बढ़ते अपने अगले question के उपर अगला question है friend neutron का भार कितना होता है यह पूछ रहा है कि neutron जो होता है उसका भार कितना होता है यहां पर मेरे कुछ options जो है कि वो cut गए है जो option मेरा सही था वही वाला cut चुगा है इतमें आपको बतादे friend इसका जो आपशन होगा इसका answer जो होगा one point six 75 गरे तस्क घाते-ध्राइस जो होता है कि neutron का भार होता है अगला question मेll friend neutron का चार्ज होता है पूछ रहा है neutron चार्ज होता है धनातमक में होता है द्रित अट मन में होता है कोई charge ने होता है multiple होता है multiple मतलब ढमातमक दोनों तो यहाँ पर आपसा नमबर सौसवी हो जाएगा कोई चार्ज नहीं होता है ठीक है नीट्रान पर कोई चार्ज नहीं होता है तो हम बढ़ते हैं अगले कोस्टन के ऊपर अगला कोस्टन है फ्रेंड प्रोटान का चार्ज होता है यह पूछ रहा है प्रोटान का चार्ज कितन होता है यह पूछ रहा है गीले मानव शरीर का प्रतिरोद कितना होता है गीले आप लोगों ने कभी सोचा होगा ना कि यार मनुस्ति के शरीर का प्रतिरोद कितना होगा तो वह सुखे प्यालग होता है गीले प्यालग होता है मतलब इस्थिति के अनुसार उस्ता प्रतिरोद है हम बढ़ते हैं अगले के ऊपर और rond जो कि यह क्यूओ बोल्ट ब्राबर कितना होता है ठॉच Carrie 1 कि बंस था एक इसको माना गुष्टकर खाख रहता है पचासबुल पचासबुल पोचासबुल टाएं लेकिन अगर वही एक हजार बोल्ट हो जाए तो उसको हम एक कीडो बॉल्ट बोलते हैं तो यहां पर बराबर होता है आपने अगले और लास्ट को सेन्स के उपर पहुचते हैं जो कि ये बोल रहा है कि एक पीक को intéressant को फरेड़े बराद पार अगर आपको वीडियो बसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को सेयर करें जिससे आपके पर्एटन का बेन्न वाले एलेक्टिप्रिचन के तहरी कट तकेiete केfend कर दक